देखिए, इस वीडियो में हम प्रोजेक्शन के बारे में पढ़ेंगे। प्रोजेक्शन क्या वाला है? हमें पता है सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट्स, हम ऐसे लिखते हैं तो सारे के सारे कॉलम्स आ जाते थे रिलेशनल डेटाबेस में। लेकिन अभी तक हमने पढ़ा है MongoDB में क्या करते हैं, db dot students dot find, तो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आ जाते हैं विद ऑल द फील्ड्स। जितनी भी फील्ड्स होती हैं डॉक्यूमेंट के अंदर, चाहे वो नेम हो, चाहे वो आईडी हो, चाहे वो एज हो, सारी की सारी फील्ड्स आ जाती हैं। लेकिन अगर मेरे को सिर्फ नाम या उम्र में से नाम ही चाहिए तो मैं क्या करूंगा, इसको बोलते हैं प्रोजेक्शन। मैंने शो डीबीज कर दिया है। मैं जाता हूं न्यू डीबी नाम के डीबी के अंदर, मैंने लिखा यूज न्यू डीबी, स्विच हो चुके हैं हम न्यू डीबी के नाम के डीबी में। हमने लिखा शो कलेक्शंस, अच्छा तो स्टूडेंट्स नाम का कलेक्शन है, देख लेते हैं इसके अंदर क्या है। db dot students dot find किया तो इतने सारे स्टूडेंट्स हैं मेरे, कितने हैं देख लेते हैं। डॉट काउंट करके देख लिया मैंने, उनतीस स्टूडेंट्स हैं मेरे इस समय, काउंट करके देख लिया मैंने, ठीक है। तो इतना पता चल गया है। फाइंड से देखो इस समय आईडी भी आ रही है, नेम भी आ रहा है एंड एज भी आ रही है, तीनों चीज आ रही है, आईडी, नेम एंड एज। मान लीजिए सिर्फ मेरे को नेम ही चाहिए तो मैं, हमें पता है फाइंड में खाली जेसन डाल दूं, खाली एनक्लोजिंग ब्रैकेट डाल दूं, तो इसका क्या मतलब है कि सारे फाइंड कर लीजिए, ठीक है। जब मैं रीड पढ़ा रहा था तो मैंने बताया था कि पहले में क्या आता है, फिल्टर आता है, दूसरे में कुछ ऑप्शंस आते हैं। ऑप्शंस कैसे हैं बताता हूं अभी। यहाँ पे मैं लिख सकता हूं कि मुझे कौन कौन से कॉलम्स चाहिए या फिर बोल दूं फील्ड्स चाहिए, एक ही बात है। अच्छा, मुझे चाहिए सिर्फ नेम, तो नेम के आगे डाल दूंगा मैं वन, यानी कि मेरे को चाहिए, ठीक है। एंटर किया तो देखो एज नहीं आई, सिर्फ और सिर्फ नेम आया, लेकिन आईडी भी आ गई है। तो बाय डिफॉल्ट आपको बता दूं, बाय डिफॉल्ट ये इंक्लूसिव है, ठीक है। मैंने लिखा नहीं है यहाँ पर, लेकिन ये ऑटोमेटिकली आईडी को भी वन ले लेता है। तो यहाँ पे मेरे को लिखना पड़ेगा कॉमा करके कि भाई देखो आईडी को मत लेना, यानी कि जीरो। एज जीरो ऑटोमेटिकली समझ में आता है, ठीक है। अगर नहीं लिखा है तो वो जीरो ही होगा, लेकिन आईडी स्पेशल है ना, आईडी, अच्छा, इसीलिए MongoDB क्या करता है, आईडी को वन ले लेता है, लेकिन हमें नहीं चाहिए वो, तो स्पेसिफिकली डालना पड़ेगा आईडी जीरो। जैसे ही मैं इस पे एंटर मारता हूं तो देखो सिर्फ और सिर्फ इस समय नाम ही आए हैं और कुछ नहीं आया है। तो इस तरह से हम जो फील्ड्स हमें चाहिए वो हम प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो की लिंक यहाँ पे मिल जाएगी और Instagram या फिर Discord की लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर।